हेलो फ्रेंड, आज हम सीखेंगे salwar cutting and stitching. तो देखिए, सबसे पहले हम बेल्ट निकालेंगे। तो इसमें हमने पाँच इंच की तैयार बेल्ट चाहिए तो हम सात इंच पे कटिंग करेंगे। या हमने सात इंच पे निशान लगा लिया है, अब इसको कट कर लेंगे। हमने कटिंग कर लिया है। अब इस कपड़े को फोल्ड करेंगे, दो फोल्ड करेंगे हम। पहला फोल्ड हमारा ऐसे होगा और इसके बाद एक और फोल्ड ऐसे हो जाएगा। अब हम इसकी लेंथ लेंगे। हमने पाँच इंच का बेल्ट लिया था तो हमने पाँच इंच बाहर निकाल दिया है। हाफ इंच पे ऐसे मार्जिन लेते हुए हम लेंथ लेंगे। तो हमारी लेंथ है forty nine point five inch. तो हम उस पर निशान लगा देंगे ऐसे। हाफ इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे मोहड़ी अटैच करने के लिए। तो हमने ये हाफ इंच एक्स्ट्रा ले लिया है। अब इसमें हम मोहड़ी की नाप लेंगे। हमें मोहड़ी छः इंच पे चाहिए तो हम छः इंच पे लगाएंगे, प्लस एक इंच इसमें एक्स्ट्रा लेंगे। सात इंच पे एक और निशान लगाएंगे कटिंग का। अब हम आसन की निशान लगाएंगे। तो सेम ऐसे ही हम बेल्ट ऊपर निकाल देंगे पाँच इंच पे और सोलह इंच पे हम निशान लगाएंगे। तो यहाँ हमारा सोलह इंच आ रहा है, हमने सोलह इंच पे आसन की निशान लगा दिया। अब इन दोनों निशानों को मड़ी के निशान से मिला देंगे ऐसे। तो देखिए, हमें घेरा ज़्यादा नहीं चाहिए इसमें, इसलिए हम इस तरह के तरीके से थोड़ा सा अंदर की तरफ दबाते हुए निशान ले रही हूँ। बिल्कुल ऐसे ही कर लेना है। अब इसे कट कर लेना है। अगर मेरी video आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो मेरी video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आराम आराम से बिल्कुल काट लें। ये हमने काट लिया, फैब्रिक को हटा देंगे। इसमें हम मियानी भी लगा सकते हैं, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। चलिए अब इसकी stitching करते हैं। तो stitching के लिए ये हो गया मियानी और ये हो गया हमारा चार चार पार्ट। तो हम इसमें एक मियानी ऐसे लेंगे, आसन की जगह पे इसको रखेंगे और ऐसे सिलाई लगा देंगे। जैसे मैं सिलाई लगा रही हूँ, हमें डबल सिलाई लगाना है तो हम इसके ऊपर से एक और सिलाई चला देंगे। कपड़ा एकदम बराबर रख के एक और सिलाई ऐसे ही चला दें। फिर हम इसके ऊपर एक और पार्ट रखेंगे ऐसे, इसको ज्वाइंट करेंगे और मियानी को ऐसे बाहर करके इसके ऊपर ऐसे पूरा फैब्रिक सिल देंगे लगा के, बिल्कुल ऐसे ही लगा के सिल देना है।
इस पर भी हम डबल सिलाई लगाएंगे। इस पर भी हमने ये डबल सिलाई लगा लिया है। अब सेम इस साइड भी हम ऐसे ही लगा लेंगे। अगर मेरी video अच्छी लगे तो प्लीज़ video को मेरे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कैसा लगा आपको। और इस तरह की और भी सारी देखना चाहते हैं वीडियो सलवार की तो कमेंट करें, या फिर जिस भी चीज़ की आप video देखना चाहते हैं तो कमेंट करें। और कोई भी सा भी design हो स्क्रीनशॉट कमेंट में भेजें, मैं उस design को पूरी कोशिश करूँगी इस तरीके से बना के video डालने की। इस पर भी हम डबल सिलाई चला लेंगे। अब इसकी हम चून बनाएंगे। ये हमारी दोनों साइड की सिलाई हो गई। ये हमारा बीच का सेंटर है, ये हमारा एक पैर है, ये हमारा दूसरा पैर है। अब इसमें हम चून बनाएंगे। तो यहाँ से एक आसन के पार्ट को पकड़ेंगे और एक चून उधर से लगाया है हमने और एक चून इधर से हम लगा देंगे। बिल्कुल चून बराबर करके लगा लें जैसे हमने लगा लिया है। अब जो हम चून लगाए हैं वहाँ से फैब्रिक को पकड़ेंगे और दोनों पार्ट को बराबर करते हुए हम बेल्ट का आधा हिस्सा लगाएंगे। तो हमारा बेल्ट पच्चीस का है, सॉरी चौबीस का है, तो हमने बारह पे लगा लिया है आधे पे। अब यहाँ से हम चून डालना स्टार्ट करेंगे। तो हमारा पहला चून होगा ऐसे ऐसे ही हम आसन के आसन के सेंटर तक ऐसे ही चून डालते जाएंगे। आप देखते रहिए मैंने कैसे चून डाला है, बिल्कुल ऐसे ही आसन के सेंटर तक चून डालना है। अगर मेरी video आपको समझ आ रही हो, अगर अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ मेरी video को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। हमने एक पैर की चून उधर से लगाई है, दूसरे पैर की चून हम इधर से लगाएंगे। तो बस ऐसे ही हमें चून डालते जाना है। अगर ये चून आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप कमेंट करके बताएं, मैं चून की video डिटेल में डालूँगी, अच्छे से आपको समझ में आ जाए।
बिल्कुल ऐसे ही हम चून लगाते जाएँगे जहाँ हमने मार्क लगाया था, जहाँ पे हमने थोड़ी सी कट लगाई थी वहाँ तक हम चून लगाते जाएँगे बिल्कुल अच्छे से। ये देखिए हमारा फाइनल चून यहाँ तक लग गया। ये कुछ इस तरीके से आएगा। ये देखिए ये हमारी बेल्ट हो गई। हमने बेल्ट की तो सिलाई कर ली है। इसमें हम इलास्टिक लगाएंगे तो हम पहले बेल्ट को अटैच कर लेते हैं नीचे वाले पार्ट में। ये रहा चून, ये हमने सीधी साइड रखी है। इसके ऊपर हम बेल्ट रखेंगे तो बेल्ट को भी हम सीधा कर लेंगे, बीच का सेंटर बना लेंगे बराबर का। ये हमने सीधा रखा है दोनों। इसके ऊपर से हम इसे रख के और सिलाई लगाएंगे। ये सेंटर हम मिला लेंगे अपना, कहाँ तक आ रहा है, कितना हमें हमारा मेरा बेल्ट में घट रहा है, मेरी बेल्ट में जगह, उसके हिसाब से हम एक चून खोल लेंगे तो हमारा चून आ जाएगा अच्छे से, बेल्ट भी सेट हो जाएगी अच्छे से। ये देखिए हमने लगा लिया है। ऐसे ही पूरे में लगा लेंगे। एकदम अच्छे से सेट कर लेंगे इसको। अगर थोड़ी सी जगह कम भी पड़ रही हो, आपका बेल्ट एक्स्ट्रा हो रहा हो तो चून को थोड़ी सी पतली कर दें चून को, इससे कोई दिक्कत नहीं होगा, लेकिन बेल्ट आपका सेट हो जाएगा। ये देखिए हमारा पूरा चून फाइनल हो गया। अब इसके ऊपर हम सिलाई चलाएंगे बेल्ट पे, ताकि हमारा चून खुले ना और अच्छे से सिलाई बैठ जाए। तो हम बिल्कुल एक चाप की सिलाई लगाएंगे इस पर। ऐसे ही पूरे में हम सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए हमने सिलाई लगा लिया है।
अब हम लेंथ नापेंगे। हमारी बेल्ट पाँच इंच की है। इसके बाद मेरा पूरा लेंथ 9.5 इंच का आना चाहिए। तो ये रहा 39.5 इंच। अब हम इसमें इलास्टिक अटैच करेंगे तो इसके लिए हम दोनों ज्वाइंट कर लेते हैं। हमने इलास्टिक ज्वाइंट कर लिया। अब फैब्रिक पे ऐसे रख के एक और ऐसे फोल्ड करके और फैब्रिक के ऊपर हमें सिलाई चलाना है, इलास्टिक पे नहीं चलाना है, क्योंकि इलास्टिक अगर दब जाएगा तो हमारी इलास्टिक बढ़ेगी नहीं। तो इसलिए इलास्टिक को बचाते हुए हमें सिलाई लगाना है। बस फैब्रिक ही पकड़ना है हमें, इलास्टिक नहीं पकड़ना है। और पूरे में सिलाई लगा देना है, ऐसे ही लगा दें। बिल्कुल भी इलास्टिक नहीं दबना चाहिए कहीं भी, इससे चून एकदम बराबर होता है, फिनिशिंग भी अच्छी आती है, एक जगह पे इकट्ठा नहीं होता है चून। अब इस कपड़े को हम ऐसे खींचेंगे और इलास्टिक को बाहर निकालेंगे ऐसे, तो ये चून बनता जाएगा। अगर इसमें ज़रा से भी दब गया होता तो ये चून ऐसे नहीं बनता, इलास्टिक नहीं खिसकती। तो इसी तरह से खींच खींच के हम पूरे फैब्रिक में इलास्टिक लगा लेंगे। ऐसे ही हम खींच खींच के इलास्टिक लगाएंगे और फैब्रिक ऐसे सरकाते जाएंगे, इलास्टिक को खींचते जाएंगे। ये देखिए हमारा इलास्टिक लग गया। अब इसको निकाल लेंगे। इसको चारों तरफ से खींच खींच के इसकी बराबर चुन्नटें कर लेंगे ताकि एक जगह पे इकट्ठा ना हो, ऐसे खींच के। देखिए अब इसके ऊपर हम सिलाई लगाएंगे। तो इस तरीके से खींच के सिलाई लगाएंगे, ऐसे खींचते जाना है और सिलाई लगाते जाना है। अगर ये ट्रिक आपको पसंद आई हो तो मेरी video को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। इस तरीके की कोई भी design की video आप देखना चाहते हैं तो कमेंट करके बताएं, मैं ज़रूर डालूँगी ऐसी video.
बस ऐसे खींचते जाना है और इलास्टिक को लगा लेना है। ये हमने इलास्टिक लगा लिया है। अब नीचे मोहड़ी के लिए लंबाई हम देखेंगे कितना आ रहा है मेरा। तो फाइनल लंबाई हमारा आ जा रहा है, हाफ़ इंच सिलाई के लिए बच रहा है। तो हम इसमें अपनी मोहड़ी अटैच करेंगे। तो मोहड़ी के लिए हमें चाहिए फैब्रिक और बुकरम। तो हमने बुकरम ले लिया है। अभी हम इस कपड़े पर रखेंगे, एक तरफ़ सिलाई लगा लेंगे इसे, फिर फैब्रिक को इस तरह से कट करके एक्स्ट्रा और निकाल लेंगे। बाकी का एक्स्ट्रा फैब्रिक हम कट कर देंगे और इस साइड से हम फोल्ड करके एक सिलाई लगा लेंगे। आप चाहें तो प्रेस से भी चिपका सकते हैं, उससे फिनिशिंग और भी अच्छी आती है। इस तरीके से भी आप कर सकते हैं, अगर लाइट ना हो तो। दोनों साइड से सिलाई लगा के हमने एक तरफ़ से चिपका लिया, दूसरी साइड से हमने ऊपर से कपड़ा फोल्ड कर दिया। हम सलवार की सीधी साइड रखेंगे, मोहड़ी तक ऐसे जाएँगे। इसके ऊपर हम कपड़े में लगाए हुए बुकरम को रखेंगे, बिल्कुल इसके ऊपर रखेंगे। और जितना हमारा एक्स्ट्रा हो रहा था सलवार में फैब्रिक, उतना हम पकड़ के सिलाई लगाएँगे। तो देखिए कैसे लगाते हैं। हमें बुकरम के सिलाई नहीं चढ़ानी है, बुकरम के साइड साइड ही हमें सिलाई लगानी है। इसे पलटने में एकदम फिनिशिंग के साथ पलटती है, अच्छी लगती है देखने में। अगर बुकरम पे चढ़ जाएगी तो अच्छी नहीं लगती है। तो बिल्कुल ऐसे ही सीधी करते हुए हमें सिलाई लगानी है। बिल्कुल ऐसे रख के सिलाई लगा लेनी है। जी हमने मोड़ी बना लिया है, आप अपने हिसाब से उसमें डिज़ाइन बना लें। और ये हमने नाप लिया है मोहड़ी का। तो हमारी मोहड़ी हमें छः इंच पे तैयार चाहिए, तो हमने छः इंच पे निशान लगा लिया है। और ऐसे तिरछे निशान लगाते हुए हम सिलाई लगा लेंगे। हम आसन से ही शुरू करेंगे सिलाई लगाना। ऐसी फिनिशिंग अच्छी बैठती है, फिनिशिंग आती है। ये देखिए हमने सिलाई लगा लिया। आप इस पर डबल सिलाई लगा लें और इस तरीके से बचे हुए फैब्रिक को कट करके निकाल लें।
ये देखिए हमारी चून वाली सलवार बिना कली की चून वाली सलवार बनके तैयार है।